आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello friends, हम क्वेश्चन सोल्व करते हैं। Find in degree the angle subtended at the centre of a circle of the diameter 50 centimetre by an arc of length 11 centimetre. So यहाँ पे हमें क्या गिवन है, एक सर्कल गिवन है जिसका हमें डायमीटर क्या गिवन है, diameter is equal to 50 centimetre. Diameter हमें गिवन है 50 सेंटीमीटर। तो यहाँ रेडियस कितना हो जाएगा, diameter upon two, that will be equal to 25 centimetre. So ये लेंथ कितनी हो जाएगी हमारे पास, ये हमारा रेडियस हो जाएगा। तो रेडियस की वैल्यू कितनी है हमारे पास, 25 सेंटीमीटर। अब यहाँ पे हमें एक given arc of length 11 centimetre, that means L की वैल्यू हमें गिवन है 11 सेंटीमीटर। सो इस आर्क लेंथ को हम, ये हमारी एक आर्क लेंथ हो जाएगी, इसको हम 11 सेंटीमीटर मान लेते हैं, ये एल हो जाएगा। सो अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, हमें एंगल थीटा फाइंड आउट करना है। सो ये हमारा थीटा एंगल हो जाएगा, ये हमें फाइंड आउट करना है। अब हमें पता है एल क्या होता है, L is equal to R into theta, और थीटा किसमें होता है, ये होता है थीटा इन रेडियंस। सो सबसे पहले हम थीटा की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। सो एल की वैल्यू क्या है, 11 centimetre is equal to radius की वैल्यू कितनी है, 25 centimetre into theta. Centimetre centimetre cancel out हो गया। सो थीटा की वैल्यू कितनी आ गई, 11 अपॉन 25 रेडियंस। अब हमें क्या पूछा है इसमें, find in degree. So degree में हमें फाइंड आउट करना है, दैट मीन्स हमें पता है pi radians is equal to 180 degree होता है। सो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं, 1 degree की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 1 degree, या हम यहाँ से क्या बोल सकते हैं, 1 रेडियन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 1 radian is equal to 180 upon pi radians, sorry degree. So यहाँ पे हम अब क्या बोल सकते हैं, अगर 1 रेडियन की इतनी वैल्यू है, सो 11 अपॉन 25 रेडियंस की वैल्यू कितनी हो जाएगी डिग्रीज में, इसको हम ले सकते हैं 180 upon pi into 11 upon 25। अब यहाँ पे पाई की वैल्यू पुट कर देंगे। सो यहाँ पे क्या आ जाएगा, 180 इंटू पाई की वैल्यू कितनी होती है, 22 अपॉन 7, तो 7 ऊपर चला जाएगा, इंटू 11 अपॉन 25। 11 और 22 तो कैंसिल आउट हो जाएगा 2 से, then 2 and 180 cancel out हो जाएगा 90 से। सो ये कितना हो जाएगा हमारे पास, सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री, सिक्स थर्टी अपॉन 25। ये किस में आ जाएगा, डिग्रीज में आ जाएगा। अगर हम इसको डिवाइड करते हैं, six thirty divide by twenty five, so ये कितना हो जाएगा, twenty five point two, twenty five point two degrees. ये हमने कैसे कैलकुलेटर की हेल्प से इसको कैलकुलेट किया। तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा, आंसर हो जाएगा 25.2 डिग्रीज। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।